Hello friends, welcome to my YouTube channel, friends, क्या आपके भी स्मार्टफोन में कुछ इस तरीके का प्रॉबलम है, कि अगर आपके स्मार्टफोन पर कोई कॉल किया है, या आपने किसी के पास कॉल किया है, तो उस टाइम आपका इंटरनेट बहुत ही स्लो वर्क करता है, या इंटरनेट चलता ही नहीं है, आ प्रॉबलम को आपकी इस तरीके से ठीक कर सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको एई बताने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल इसकी मत करिएगा और लाश्ट तक बने रहीएगा, तो चले friends, वीडियो को स्टाइट कर लेते हैं, बेदावू टाइम बेस्ट के, ल open करने के बाद friends यहाँ पर आपको network and internet का option देखनी को मिलेगा, इसी पर आपको click कर लेना है, इस पर click करने के बाद friends यहाँ पर आपको SIM card and mobile network का option देखनी को मिलेगा, इस पर आपको click कर लेना है, दन उसके बाद friends यहाँ पर आपको internet access during calls का option देखनी को मिलेगा, यह अगर तरीके से OFF होगा तो इसे ON कर देना है. आम के स्मार्ट फोन पिए बहुंद भी कॉल करेंग या आप खराएंगहें न होगा और इस तरीके से on कर देना है, अगर यहां पर आपको internet access during calls यहां पर option देखनी को नहीं मिलता है, तो friends यहां पर आपको अपने sim को select करके, यहां पर आपको कहीं पर भी option देखनी को मिल सकता है, जैसा कि यहां पर कहीं पर भी option देखनी को मिल जाएगा, अगर वहां पर आपको internet access during calls लिखा हुआ आ सकता है बट यहां पर डूरिंग कॉल जो होगा उसी को आपको यहां पर आन कर देना है आन करने के बात अब आपके स्मार्टफोन पर कोई कॉल करेगा या आप किसी के पास कॉल पर बात कर रहे होंगे फिर भी आप इंटरनेट को अपने यूज कर पाऊगे त इस तरीके से आप इसी प्राब्लम को ठीक कर सकते हो तो फ्रेंट्स यही छोटी सी जानकारी अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेलफुल और अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा